बिहार सरकार के मंत्री तेश प्रताब यादफ ने पाटलेपूर्थ कॉलोनी पार्क नमबर 149 और पाटलेपूर्थ रोड नमबर 114 पार्क का लोकार पन गया जोरान तेश प्रताब यादफ ने कहा कि पार्क का लगतार उद्घाटन हो रहा है जितने भी पार्क बन कर तयार हो चुके हैं उसे आप पबलिक के लिए चालू कर दिया गया आपको पता दे कि निदेश कुमार के दिली दौरे को लेकर भी तेश प्रताब यादफ कहते हुए नजर आए कि 2024 के लिए महा कटफंदन पूरी तरह से इंटेक्ट है जो काफी आची बात है वही हमेशा से तेश प्रताब यादफ हविश्युवानी करते हुए नजर आए क कि यह क्या कुछ कह रहे हैं दालू के बड़े दार वोट करने के लिए हैं तो बहुत करने के लिए हैं तो अच्छी बात करने तो अच्छी बात है ना कि अधर लिए अधर अधर आफे कि रहा हैं पूरे तरीके से इंटाक था अधर आपत काहा से भाजपा के नेता उसे कई एक संपट्ख है मेरा वो तो बोल रहे है कि 24 में खतम हो रहा है जैसे आपने वोट करने के लिए यादू को कहा था बीजे पी नेता ने इल्वीस कि देखिए यहां गयत है वो बिग बॉस है वे तरीके का वो खेल टाइप का है तो उसमें आगर माद आपने मनीशा रानी को आप सपोर्ट कर रहे हैं कर तो रहे हैं सब कर रहे हैं सब कर रहे हैं जो काम हो रहा हुँ देखा यह कौन किसको सपोर्ट किया हुखा है पटाथी लालू जी पहले की तरफ फिट हो गया है और अब कल बरिंद्रा उने निकले थे क्या कर दो आपको जलन का हो रहा है तो आप लोगों को जलन की और आम बिडिया के लोग को जलिये मत वो खुलफी आप नहीं खाते हैं कुल भी बैठके अब भी तो जाते हैं पार्क का लगातार उटगाटन हो रहा है जहां जहां पार्क बनके रेडी है उसको किया जारा पब्लिक के लिए निपीश कुमार दिली गाए है अब उदर से लॉट क्या आते हैं मुलकात करने के लिए हुए है तो सुना आपने क्या कुछ कह रहे थे तेश प्रता आप यादा वैसे तमाम ख़बरों के लिए हमारे साथ बने रहे हैं आप देख रहे थे आई वी टीवी मैंनी शाथ धन्यवाद आशरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स विट आल मॉडर्न अमैनिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशिया ना तो कीजिए हमारे न नमबरू पर संपर